हेलो व्यूवर्स, Rasoi Ka Anand चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए डबल चाकलेट आटा कुकीज़ की रेसिपी लेके आई हूँ। इसके लिए हम 3/4 कप आटा और 3/4 कप मैदा को छान लेंगे। उसमें एक चम्मच बेकिंग पाउडर और 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा डाल के उसको मिक्स करके रख देंगे एक साइड पे। अब हम दूसरा बॉल लेंगे, उसमें आधा कप सॉल्टेड बटर ले रहे हैं, अमूल का सॉल्टेड बटर। उसको हल्का सा मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद ये रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा नहीं लेना है। इसके अंदर हम डार्क ब्राउन शुगर 3/4 कप डालेंगे और इसको इसके साथ बटर के साथ अच्छी तरह से कंबाइन कर लेंगे। व्यूअर्स, अगर मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ like share और subscribe करिए। अब हम 2 चम्मच अलसी के पाउडर को मैंने 1 घंटा पहले भिगो दिया था, उसको इस मिक्सचर में डाल के मिक्स करेंगे। अगर आप अंडा खाते हैं तो इस समय में आप इसमें 2 अंडे डाल सकते हैं। अब मैं इसमें 1/4 चम्मच वनीला एसेंस डाल रही हूँ और 3-4 बूंद चॉकलेट एसेंस के डाल रही हूँ। अब इसको कंबाइन कर लेंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। अब जो हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स थे उसमें 1/3 कप चाकलेट पाउडर डाल के मिक्स करके रख देंगे और अपने वेट इंग्रेडिएंट्स में आधा कप मिल्क पाउडर डाल के मिला लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, आप वहां से आराम से देख सकते हैं। मिल्क पाउडर अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स आधा आधा करके डालेंगे और इसमें 2 चम्मच दूध डालेंगे, फिर इसको मिक्स करेंगे। दो दो चम्मच हमको 3 बार दूध लगेगा, आधा कप टोटल दूध लगेगा। अ, हमें डो को बहुत ज़्यादा, अ, लिक्विड नहीं करना है, कुकी का डो थोड़ा हार्ड ही होता है, लेकिन इतना दूध डालना है कि हमारे सब चीज़ें अच्छी तरह से कंबाइंड हो जाएं। ये अब हमने दूसरी बार 2 चम्मच दूध डाला है और इसके बाद एक बार और 2 चम्मच दूध डालेंगे। टोटल आधा चम्मच, टोटल आधा कप दूध हमारा यूज़ होगा। इंग्रेडिएंट्स को सॉफ्ट हाथों से ही मिक्स करना है।
एक बार और दो चम्मच दूध जाएगा। बिल्कुल इस तरह का कंसिस्टेंसी हो जाएगी। तो हम इसमें वन थर्ड cup choco chips डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इस डो को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे रेस्ट करने के लिए। उसके बाद हम एक घंटे बाद निकाल के मफ़िन ट्रे में थोड़ा सा बटर लगा के उसमें एक एक स्कूप, टेबल स्पून की एक एक स्कूप में ले रही हूँ, वो डालते जाएँगे ताकि हमारे कुकीज़ का मेजरमेंट सबका सही रहे। उसको डालने के बाद हम फोक से इसको थोड़ा फैला देंगे और इसके ऊपर चोको चिप्स लगा देंगे। हमने अपना ओवन प्रीहीट किया हुआ है 180 डिग्री पे। कुकीज़ रखने के बाद हम उसका टेम्परेचर 160 कर देंगे और 20 से 22 मिनट में हमारी कुकीज़ बनके तैयार हो जाएंगी। एक तो मैं मफ़िन ट्रे में बना रही हूँ कुकीज़ और दूसरा मैं आपको पार्चमेंट पेपर के ऊपर भी बना के बताऊंगी। हल्का सा कुकीज़ हमारे तैयार हो गए हैं। साइड से एक बार चाकू से उसको घुमा लेंगे चारों तरफ से और पंखे के नीचे इन कुकीज़ को वायर रैक पे रख के ठंडा कर लेंगे। अब बाकी के बैच हम पार्चमेंट पेपर पे बना रहे हैं। ट्रे में पार्चमेंट पेपर, बटर पेपर लगा लीजिए और उसी साइज़ की, जिस साइज़ की हमने मफ़िन ट्रे में डाला था वही मेजरमेंट लेंगे हम। हल्का सा इसको दबा देंगे। अब इसके ऊपर चोको चिप्स लगा देंगे और सेम उसी टेम्परेचर पर 160 डिग्री पर 20 से 22 मिनट में हमारी कुकीज़ बनके तैयार हो जाएंगी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती हैं और ये healthy वर्जन भी है क्योंकि हमने इसमें आटा और आधा आटा और आधा मैदा मिक्स किया है और एग की जगह हमने अलसी डाली है। इसको आप टी टाइम में एंजॉय कीजिए।